हेलो एब्रीवन इन दा सीजिए ट्रांसफर अफ प्रॉपर्टी एक टुड़े वीडियो के गिफ्ट क्या होता है कैसे दिया जाता है कौन देने वाले होते हैं लेने वाले कौन होते हैं कौन-कौन लाइबल है कौन नहीं है तो सारे आज हम पढ़ेंगे इसके मैं दो पार्ट करूंगा इस वीडियो के आदे पार्ट इस वीडियो में कुछ प्रोविजन से वीडियो में होंगे तो गिफ्ट के बारे में बात करते हैं गिफ्ट होता है एक ऐसा ट्रांसवर जिसमें आपको ओनर्शिप का ट्रांसवर होता है लेकिन बिदाउट कंस कोई चीज मेंने दिने पढ़ती उसमें कोई पी चीज का पेमेंट नहीं होता वो गिफ्ट होता है अब यहां पे अगर बात करें तो एक टर्म आती है gratitude to transfer ग्रेटर स्ट्राइस ट्रांशर का ही मतलब होता है कि बिना आपको कोई चीज मिल रही है वो ग्रेटिवस ट्रांसवर होता है तो अगर हम ग्रेटिवस ट्रांसवर को देखे तो यह दो तरह से हो सकता है एक तो यह होता है कि living persons के बीच में और एक यह होता है कि लेकिन अगर living persons के पीच में कोई प्रापटी का ट्रांसवर करना है तो उसके लिए दोनों परसन जिंदा होने चाहिए और उनको जिंदा होने के लिए यहां पर यह जो ट्रांसवर प्रापटी एक्टेस में बना रखे हैं अब हम एक एक इल्स्टेशन से समझना चाहें कि gift क्या है तो इल्स्टेशन बात करता है कि a transfer his house to be without consideration कि बिना consideration के यह है house अपना है उसको transfer करता है बी को बिना consideration के बिना कुछ return बिना कोई payment लिए उससे अपना house दे रहा है तो उसको gift बोलेंगे हम तो मतलब क्या है कि कोई भी compensation में आप उसको देते हो उसके against में आप compensation में दे रहे हो वह amount क्योंकि अगर सब्सक्राइब होती है कोई चीज की तो सेल में क्या करते है कि एक जने को property मिलेगी दूसरा जना पैर्मेंट करेगा उसका पैसा देगा जो जित्ती सेल हुई जित्ती की property की value उतना money जो है वो उस के लिए आप कुछ value या फिर कुछ security amount जो होता है वो देना पड़ता है आप property जो security देते हैं और वो परसान आपको security amount देता है उसके बदली लीज की बात करें तो एक particular rent या जो premium होता है वो आपको देना पड़ता है लीज के लिए जहापे आपको possession में होता है गिफ्ट में य चार जा फिर कुछ भी चीज़ ऐसी है वो नहीं देनी पड़ती यह एकदम free में मिलता है आपको अब हम गिफ्ट के provisions की बात करते हैं गिफ्ट में है section 122 122 बात करता है gift is a transfer of certain existing movable or immoveable property made voluntary and without consideration gift एक ऐसा transfer होता है जो movable और immoveable दोनों चीज़ों का उसकता है यहां पर movable और immoveable दोनों properties की बात करी है made voluntary voluntary word का मतलब यह है कि अगर कोई जो person जो transfer कर रहा है किसी चीज को कोई चीज को transfer करने वाला जैसे यहां पर ए transfer कर रहा है तो यह voluntary transfer करना चीए B को voluntary transfer करने से मतलब है कि यहां पर A की पूरी consent होनी चीए कि हाँ मैं जो प्रॉपर्टी है या मेरा जो हाउस है मैं उसको B को ट्रांस्वर करना चाह रहा हूं यह A की कंसर्ण वॉलेंटरी होनी चाहिए यहाँ पर A के उपर कोई दवाब नहीं होना चाहिए कोई भी ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए जो से A के उपर दवाब बने और उसको यह ट्रांस्वर करना पड़े ए अपना जो ट्रांस्वर करना चाहिए वो वॉलेंटरी करना चाहिए फिर समें बात आ रही है विदाउट कंसिडरेशन तो यहाँ पर जो B परसन है इसको पराइब करना पड़ेगा कि 10 रुपे का पैन तो आप दुकामदार को 20 रुपे 10 रुपे देने हो देने पड़ेंगी लेकिन यहाँ पैसा नहीं होता है गिफ्ट में यह है कि आपको कोई भी पैसा नहीं देना है उस पर्सन को कोई भी चीज ट्रांस्वर नहीं करनी है the donor अब यहां पर donor और dony थो वर्ड आते हैंacement कि दो मतलब होता है जो प्रॉपटी दे रहा है जो doing मतलब होता है जो प्रॉपटी ले रहा है जो ट्रांस्वरी है ट्रांस्वर्र और ट्रांस्वरी वही सेम चीज डोनर और डोनी तो यह गिफ्ट में section 122 है आगे हम गिफ्ट के section की बात करें तो अभी इसमें अगली line आ रही है कि acceptance when to be made कि कब accept की जाएगी जो gift जो दी जारी है property तो इसमें बता रहा है कि such acceptance must be made during the lifetime of the donor and while he is still capable of giving तो acceptance का मतलब यहां पर ये है कि जिस person को आप property दे रहे हो वो उस person को उस property के लिए acceptance भी देनी पड़ेगी कि हां मैं इस property को accept कर रहा हूं कि जैसा कि हमने अभी उपर example देखा उसमें था कि एपने property ब्यों को transfer कर रहा था तो यहां पर B Storm है इसको ये Acceptance को रखने के लिए तो वो होती है अब ये बात जो है ये जो क्यों डला है कि उसकी सhmen जा रही है तो उसके लिए बात ये आती है कि वह ये आ लेजिए A अपने house को transfer करना चाहरा है B को वो भी बिना consideration लेकिन A ने अपने house को mod gauge पर दे रखा है और mod gauge की value है वो 1 करोड रुपए है अब अगर house mod gauge पर दे रखा है और mod gauge की value 1 करोड रुपए है और अगर वो transfer कर रहा है B को तो B person के पास जिस दिन transfer आ जाएगा क्योंकि B को तो लग रहा है कि free में चीज़ आ रही है लेकिन उसको यह नहीं पता कि उसके ओपर mod gauge भी है तो अगर वो चीज भी उसको accept कर लेगा तो B को ही वो mod gauge का जो money है वो payment करना पड़ेगा इसलिए यहाँ पे जो डोनी होता है ज is still capable of giving और जो acceptance है वो donor को देनी पड़ेगी डोनी के दवारा डोनी मतलब जिसको property मिल रही है वो acceptance देगा donor को कि हाँ मैं यह property लेने को तैयार हूँ और वो कब तक दे सकता है कि वो जब तक capable हो capable का मतलब यह है कि वो unsound mind का नहीं होना चीए जब transfer कर रहा है donor तो अगर transfer कर रहा और उसको भी acceptance नहीं मिली और वो unsound mind का हो गया तो फिर यहां पर वो acceptance उसको नहीं मिल पाएगी तो यह gift deed void हो जाएगी फिर बात आ रहे है इफ दर डोनी डाइस बिफोर acceptance दगिफ्ट इस बॉइड यहां पर फिर इसमें बात करेए कि जो डोनी है जो acceptor है जो gift मिल रहा है जिस person को जो transfer है जिसको gift मिलना है जिसको accept करना है अगर उसकी death हो जाती है उसके accept करने से पहले ही उस gift को ए अगर बी को कोई gift देता है और बी उसको अगर accept नहीं करता है उससे accept करने से पहले ही उसकी death हो जाती है तो यह gift void मानी जाएगी फिर आगे इसमें बात करिए section 123 की कैसे transfer effect होगा कि gift का जो transfer होता है वो कैसे होता है उसकी बात करिए यहां पर तो 123 बात करता है कि transfer how effected इसको हम पढ़ते हैं अब यह बात कर रहा है for the purpose of making a gift of immovable property the transfer must be effected by a registered instrument signed or on behalf of the donor and attested by at least two witnesses तो यहां पर वो ही registration वाली बात है कि कैसे accept करना है for the purpose of making a gift of immovable property अगर immovable property है उसका gift करना है क्योंकि जो gift के provisions है यह movable और immovable दोनों properties लगते हैं तो यहां पर बता रखा है कि अगर immovable property है तो उस पर कैसे आपको जो transfer होगा वो कैसे होगा तो the transfer must be effected by a register instrument तो आपको instrument बनाना पड़ेगा एक return instrument बनेगा return document बनेगा उसको register भी करवाना पड़ेगा अब यहां पर ऐसी बात नहीं है कि जो property है वो 100 रुपे से कम की होनी चीए यह 100 रुपे से ज्यादा की होनी चीए ऐसी कोई बात नहीं है 100 रुपे से कम की भी अगर इमिवल प्रॉपर्टी है तो भी आपको register करवाना पड़ेगा और 100 रुपे से ज्यादा की प्रॉपर्टी है तो भी करवाना पड़ेगा तो आग अब हम बात करते हैं इसमें कि ट्रांसवर हौँ एफ्सकुमेंट कोनटरेक्ट होना चीए उसके लिए डॉक्यूमेंट होना चीए वह रजिस्टर भी होगा 100 रुपे से कम की वेल्ल्यू का हो 100 रुपे से ज्यादा की अका हो कोई फर्क नहीं पड़ता फिर इसमें बात करिए sign होना चाहिए by or on behalf of donor या तो donor के द्वारा जो transferer है जो property दे रहा है जो gift कर रहा है उस person के द्वारा जो instrument उसके sign होना चाहिए मतलब जो donor है जो accept कर रहा है उसकी सिर्फ acceptance चाहिए उसके sign की जरूरत नहीं है एंड अटेस्टेड वाई at least two witnesses और दो witnesses के द्वारा उसको अटेस्टेड होना जरूरी है तो immobile property के लिए क्या है कि donor sign करना चाहिए और दो अटेस्टेंग witness होने चाहिए उसके लिए अगर अगर इस्टेंट बना रहे हो आप पूरा डॉक्यमेंट बना रहे हो कि जाजी आजी प्रॉपर्टी है मुवब्ल प्रॉपर्टी का मतलब कौन सी प्रॉपर्टी जो एक इस्तान से दूसरे इस्तान जा सकती है विच ट्रांसवर वान लिया जाएगा कि वह गिफ्ट हो चुका है तो यह जो डिलेवरी मुवब्ल प्रॉपर्टी की ऐसी होईगी जैसे कि गुट्स सोल्ड होते हैं वैसे ही माना जाएगा सेक्शन 124 बात करता है गिफ्ट ऑफ एक्जिस्टिंग फ्यूचर प्रॉपर्टी कि आप जो गिफ्ट करना चाहरे हो तो एक्जिस्टिंग मतलब अभी करेंट में जो आपके पास प्रॉपर्टी है और एक फ्यूचर प्रॉपर्टी की यह लिखा है वाइड एस टू सब्सक्राइब तो अगर आप जाती है अगर आप करना चाहरे हो कि मेरे पास इन फ्यूचर एक प्रॉपर्टी आएगी में उसको आपको गिफ्ट करूंगा तो अगर ऐसे आप ड्रोक्यूमेंट बना रहे हो तो वह डॉक्यूमेंट बॉइड माना जाएगा वो गिफ्ट बात करता है gift to several of whom one does not accept कि आपने बहुत सारे लोगों को gift transfer करी है लेकिन क्या होता है उसमें से कुछ तो accept कर रहें और कुछ मना कर रहें तो यह section बात करता है कि जो accept कर लेंगे उनको gift मिल जाएगी और जो accept नहीं करेंगे वह बापिस जो राइट है वह बापिस रिवर्ट हो जाएगा transfer को डोनी को जो gift transfer कर रहा है जो gift दे रहा है पढ़ते हैं इसको a gift of a thing to two or more डोनी दो या दो से अधिक लोगों को जब कोई gift दी जाती है डोनी मतलब जो gift accept करेंगे often burden does not accept उन में से कोई एक असेप्ट नहीं कर रहा है इस वाइड एस टू इंट्रेस्ट विच्छी वूड है बिन टेकन हैड ही असेप्टेड तो यह जो इंट्रेस्ट जो create हो रहा था उसके favor में वह वाइड हो जाएगा उसके favor में उनली लेकिन जो अधर persons है जो इसको छोड़े के जो other person है जो person accept नहीं कर रहा है अगर वो accept कर रहे हैं तो उनको वह gift transfer हो जाएगी और जितना हिस्सा इसका है जिसने यह accept नहीं किया है वह बापिस donor को transfer हो जाएगा तो यह थे section 122-125 next video में हम देखेंगे section 126-129 thank you very much